दोस्तों, क्या आपके साथ भी ये problem आ रहा है कि कोई आपको डॉक्यूमेंट ईमेल के थ्रू आया है और उसको download करना चाहते हैं तो आपको ये मैसेज आ रहा है कि Downloading is disable और यहाँ पे लिखा हुआ है to keep your information safe downloading of attachment have been disable. तो आप इसको कैसे download करेंगे आप इस video में सीख जाएंगे, क्योंकि आपका जो भी डॉक्यूमेंट आया है मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है और उसको आप डॉक्यूमेंट को download नहीं कर पा रहे हैं, आप नहीं देख पा रहे हैं, तो इस video में आप सब कुछ सीख जाएंगे कि कैसे आपको download करना है। तो आइए चलिए इस video को शुरू करते हैं। तो उसके लिए सिंपली यहाँ पे जो आपको मैसेज मिल जाता है उसके लिए आपको पहले ओके पे क्लिक करके इसको मैसेज को हटा देना है। अब यहाँ पे आपको ध्यान से समझना है, ये जो मुझे मिला है मैंने आईटीआर फाइल किया और उसी से रिलेटेड मुझे जो है इनकम टैक्स की तरफ से एक डॉक्यूमेंट आया है। हो सकता है कि आपके ईमेल के थ्रू कोई ऐसा डॉक्यूमेंट आया हो जो आप download नहीं कर पा रहे हैं। मेरे पास जो ईमेल आया वो इनकम टैक्स की तरफ से आया है, आपके पास कुछ भी हो सकता है, लेकिन आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये problem आएगा, आप इसको download नहीं कर पा रहे होंगे। तो इसके लिए आपको सिंपली ध्यान से समझना है, यहाँ पे लिखा क्या हुआ है, to keep your information safe downloading of attachment have been disable. मतलब इसको आप नहीं download कर सकते हैं जब तक जब तक कि यहाँ पे आपको लिखा हुआ है if you trust this message and want to download anywhere mark this email as look safe in the email security banner. मतलब यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि जब तक आप इसको लुक सेफ पे क्लिक नहीं करेंगे तब तक download नहीं कर पाएंगे। तो लुक सेफ आपको कहाँ मिलेगा मैं आपको बताया, तो ध्यान से समझिएगा। तो उसके लिए यहाँ पे सिंपली पहले मैं बैक आऊँगा, बैक आने के बाद में जो ईमेल मुझे मिला है उस ईमेल पे फिर से मैं क्लिक करूँगा, आपको भी क्लिक कर लेना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ध्यान से समझना है, ऊपर में ही आपको पीला कलर का एक यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ पे लिखा होगा बी केयरफुल विथ अटैचमेंट्स और यहाँ पे एक लुक सेफ का बटन है। आपको सिंपली क्या करना है, सिंपली यहाँ पे लुक सेफ पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही लुक सेफ पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे हो गया है। फिर से आपको इसको open करना है और open करने के बाद में आपको पूरा नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद में यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है इस पर क्लिक करना है तो आपका यहाँ पे download हो जाएगा और आप इसको बहुत ही आसानी से देख पाएंगे। जो भी आपका डॉक्यूमेंट होगा उसको बहुत आसानी से देख पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ये download हो गया और open करने के लिए यहाँ पे ड्राइव पीडीएफ व्यूअर का ऑप्शन आ गया, इसे मैं क्लिक करके इसको देख सकता हूँ। तो ये मेरा पर्सनल डाटा है, मैं प्राइवेसी के कारण आपको नहीं दिखाऊंगा। आप, आप अपने मोबाइल में इस टाइप से कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। दोस्तों video पसंद आएगा तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा।